Hello friends, be smart exporter video series में आपका स्वागत है। I am Paresh Solanki, international export import trainer and exporter. ये वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपका जो supplier है वो Export रेडी है या जेन्युइन है, वो कैसे चेक करना है, पूरा स्टेप बाय स्टेप वीडियो में आपको बताऊंगा। तो आप यहाँ पे कभी भी कोई supplier को मिलते हो तो उसको आपको 10 क्वेश्चन पूछना है एंड ये 10 क्वेश्चन के सही तरह से और कॉन्फिडेंस के साथ आपका supplier आपको आंसर देता है, मतलब वो supplier जेन्युइन है और आपको क्वालिटी गुड्स दे पाएगा। तो यहाँ पे जो भी लोग नए एक्सपोर्टर बनना चाहते हैं उसको इतना आइडिया नहीं रहता है कि supplier से कैसे डील करें। और मैं आपको यहाँ पे बता दूं, Export में सबसे डिफिकल्ट कोई काम है तो वो है जेन्युइन supplier फाइंड करना। तो आप यहाँ पे जब भी आपके supplier को मिलते हो तो 10 क्वेश्चन जो है आपको उसको आस्क करना है, पूछना है। फर्स्ट क्वेश्चन है कि आपको कितना क्वांटिटी चाहिए, क्या उतना क्वांटिटी वो आपको दे पाएगा, ये सबसे मेजर क्वेश्चन है। नेक्स्ट है प्राइस। यस, Export में आपको कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग करना पड़ेगा। अब यह प्राइसिंग करने के लिए आपको भी प्राइस आगे से मिलना चाहिए, तो मैन्युफैक्चरर को आपको पूछना है कि आपका प्राइसिंग क्या है और जो भी प्राइसिंग देता है उसमें आप निगोशिएशन भी कर सकते हो। नेक्स्ट आपको मैन्युफैक्चरर से पूछना है वो है पेमेंट टर्म। यस, तो आपका जो मैन्युफैक्चरर है, आपका जो supplier है, वो आपको कौन से पेमेंट टर्म में गुड्स देगा। आप ऐसा भी कर सकते हो, 50% advance and 50% before delivery. Manufacturer generally जो है यही पेमेंट टर्म में वर्क करते हैं। और आप उसको उधारी क्रेडिट के बारे में भी पूछ सकते हो। अगर कोई supplier आपको क्रेडिट देने के लिए रेडी है तो बहुत ही अच्छी बात है। नेक्स्ट होता है लीड टाइम, कितने टाइम में तुम मुझे गुड्स बना के दोगे। सपोज मैं एक कंट्री का या दो कंट्री का मैं आपको ऑर्डर देता हूं तो कितने टाइम पे आप जो है गुड्स मुझे बना के दे दोगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जो भी बायर आपके पास आएगा उसको जल्दी गुड्स चाहिएगा, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जल्दी से गुड्स Export करना पड़ेगा। अब जल्दी से गुड्स कैसे Export हो सकता है, जब आपका supplier आपको टाइम पे गुड्स सप्लाई करे तभी आप टाइम पे Export कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेफरेंस, उसको पूछना है कि आप किस किस को गुड्स देते हो, कौन से कौन से जो है आपके बायर है, मतलब आप बेचते हो। तो यहाँ पे आप जो है रेफरेंस पूछोगे तो उसका जेन्युइनिटी आपको पता चलेगा, और रेफरेंस देता है नहीं देता है, किन लोगों का रेफरेंस देता है, तो उससे जो है आपको पता चलेगा कि आपका जो supplier है जेन्युइन है या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको जो है मैन्युफैक्चरर को, supplier को पूछना है वो है क्वालिटी कंट्रोल, कि आप क्वालिटी कंट्रोल कैसे करते हो, आपके वहां पे कोई लेबोरेटरी वगैरह है या नहीं है। तो पूरा आपको क्वेश्चन पूछना है, वो आपको कॉन्फिडेंटली आंसर देता है तो बहुत ही अच्छी बात है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है supplier की जेन्युइनिटी चेक करने का। इसके अंदर आपको जो है डॉक्यूमेंट के बारे में पूछना है Export licence के बारे में पूछना है। मतलब यहाँ पे जो है गुड्स को Export करने के लिए जो भी डॉक्यूमेंट चाहिए मैन्युफैक्चरर को, मर्चेंट के पास, आपके पास आईईसी, आरसीएमसी, जीएसटी एंड कोई परमिशन लगता है वो तो आपके पास होना चाहिए। बट मैन्युफैक्चरर को जो है उसके प्लांट के कोई सर्टिफिकेट लगते हैं, जैसे कि फसाई का सर्टिफिकेट हो गया, आईएसओ का सर्टिफिकेट वगैरह हो गया, तो वो डॉक्यूमेंट जो है उसके पास है कि नहीं आपको पूछना है। एंड मेन डॉक्यूमेंट जो है वो है आपको जीएसटी नंबर मांगना है supplier का, और वो आपको आपके सीए को देना है और उसे, उसको चेक करवाना है कि ये जीएसटी नंबर एक्टिव है या नहीं है। जीएसटी नंबर एक्टिव होगा मतलब जो है supplier अच्छी तरह से काम कर रहा है और टाइम टू टाइम काम कर रहा है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है अपडेट ऑन मैन्युफैक्चरिंग। क्या आपका supplier जो है आपको टाइम टू टाइम अपडेट देगा, वो भी आप supplier को पूछ सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है गारंटी, कि मैं आपको ऑर्डर देता हूं तो आप जो है टाइम पे फुलफिल कर पाओगे, उसका गारंटी क्या है। तो आपको जो है मैन्युफैक्चरर से गारंटी मांगना है। यस, मैन्युफैक्चरर आपको गारंटी दे पाता है, एक सेटिस्फाई आंसर दे पाता है, कॉन्फिडेंटली आंसर दे पाता है, मतलब वो supplier जेन्युइन है। नेक्स्ट है कॉन्टैक्ट पर्सन। यस, कि यहाँ पे कॉन्टैक्ट पर्सन कौन रहेगा, कोई भी क्वेरी है तो किसे कॉन्टैक्ट करना है और पूरा कम्युनिकेशन मेल से करना रहेगा। तो आप Export करना चाहते हो और आप नए नए हो Export में, तो ये सारे क्वेश्चन आप अपने supplier को पूछ सकते हो और उसका जो है जेन्युइनिटी आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप ये सब क्वेश्चन जो है मैन्युफैक्चरर को पूछोगे, उसका वो अच्छी तरह से आंसर देता है, कॉन्फिडेंटली आंसर देता है, मतलब वो काम कर रहा है, उसको Export के बारे में पता है, प्रोडक्शन के बारे में पता है और सारा नॉलेज भी है, तो आपको सेटिस्फैक्टरी सारे आंसर मिलता है, तो आप जो है supplier से काम कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे वीडियो में सबसे बढ़िया वे कौन सा लगा, वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। एंड प्रैक्टिकल आप export import सीखना चाहते हो, एक गुजराती बिजनेसमैन से बिजनेस कैसे करना हो सीखना चाहते हो, तो हमारे ट्रेनिंग को आप ज्वाइन कर सकते हो। एंड ट्रेनिंग को ज्वाइन करने के लिए हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और वहां पे अपग्रेड कीजिए। Let's go global together. Thank you. Thank you for watching this video. क्या आप step by step practically export import सीखना चाहते हो? Then join advance level export import practical training, everything about export import, जिसके अंदर 100% export import सिखाने का गारंटी है with life time support. To registered call now. Let's go global together. Thank you.